संज्ञा। किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्द संज्ञा कहलाते हैं। हिमालय उत्तर दिशा में है। सैनिक पहरा दे रहा है। आम में मिठास है। ऊपर दिए गए वाक्यों में रंगीन छपे शब्द हिमालय, उत्तर दिशा, सैनिक तथा मिठास आदि शब्द किसी न किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव का बोध करा रहे हैं। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव का बोध कराने वाले शब्द को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा। जो संज्ञा शब्द किसी व्यक्ति, प्राणी, स्थान या वस्तु के व्यक्तिगत नाम का बोध कराते हैं, वे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे हरीश, दीपक, ऐरावत, कामधेनु, ताजमहल, यमुना, मुंबई, कानपुर, भारत, गोदान आदि। जातिवाचक संज्ञा। जो संज्ञा शब्द किसी जाति, समूह, झुंड अर्थात एक से अधिक के होने का बोध कराते हैं, वे जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे आदमी, जानवर, पक्षी, किताब, स्त्री पुरुष, विद्यालय, शहर, गांव, पहाड़ आदि। जातिवाचक संज्ञा शब्दों के दो भेद किए जाते हैं, द्रव्यवाचक तथा समूहवाचक। चूँकि इन दोनों उपवर्गों में आने वाले शब्द एक से अधिक इकाइयों की ओर संकेत करते हैं, अतः जातिवाचक संज्ञा वर्ग के अंतर्गत ही आते हैं। जैसे द्रव्यवाचक संज्ञा। जो जातिवाचक संज्ञा शब्द किसी पदार्थ, द्रव्य अथवा धातु का बोध कराते हैं, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पानी, दूध, पीतल, सोना, कोयला, लकड़ी आदि। समूहवाचक संज्ञा। जो जातिवाचक संज्ञा शब्द किसी समूह या समुदाय का बोध कराते हैं, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सोना, कक्षा, टीम, पुलिस, संसद, होमगार्ड, जुलूस आदि। भाववाचक संज्ञा। जो संज्ञा शब्द किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दोष, स्वभाव, दशा, अवस्था, धर्म, स्थिति आदि का बोध कराते हैं, वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे मित्रता, पांडित्य, मानत्व, देवत्व, बचपन, लज्जा, हर्ष, क्रोध, ममता, बुढ़ापा, यौवन आदि। भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण। कुछ संज्ञाएँ मूल रूप से भाववाचक होती हैं। भाववाचक संज्ञा शब्द जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया तथा अव्यय से बनाए जाते हैं। जातिवाचक संज्ञाओं से भाववाचक संज्ञा बनाना। जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। गुरु, गुरुत्व, मित्र, मित्रता, डाकू, डाका, वीर, वीरता, बच्चा, बचपन, लड़का, लड़कपन, खेत, खेती, दानव, दानवता, पशु, पशुता, प्रभु, प्रभुता, पंडित, पंडिताई, मानव, मानवता, नेता, नेतृत्व, ठग, ठगी, चोर, चोरी, राष्ट्र, राष्ट्रीयता, भाई, भाईचारा, युवा, यौवन, व्यक्ति, व्यक्तित्व, जवान, जवानी, माता, मातृत्व, परिवार, पारिवारिक, भक्त, भक्ति, कवि, कवित्व, सेवक, सेवा, सज्जन, सज्जनता, संस्कृति, संस्कार, ईश्वर, ऐश्वर्य, शत्रु, शत्रुता, बूढ़ा, बुढ़ापा। सर्वनामों से भाववाचक संज्ञा बनाना। सर्वनाम भाववाचक संज्ञा। अहं, अहंकार, निज, निजत्व, सर्व, सर्वस्व, अपना, अपनापन, पराया, परायापन, मम, ममत्व। विशेषणों से भाववाचक संज्ञा बनाना। विशेषण भाववाचक संज्ञा। दृढ़, दृढ़ता, अरुण, अरुणिमा, कृतघ्न, कृतघ्नता, विद्वान, विद्वानता, महँगा, महँगाई, प्यासा, प्यास, ठंडा, ठंडक, एक, एकता, स्वस्थ, स्वास्थ्य, निर्धन, निर्धनता, लघु, लघुता, मधुर, माधुर्य, मधुरता, उदार, उदारता, चालाक, चालाकी, युवा, यौवन, आलसी, आलस्य, सुंदर, सुंदरता, चतुर, चतुराई, भयानक, भय, कृतज्ञ, कृतज्ञता, हरा, हरियाली, आदरणीय, आदर, काला, कालीमा, अच्छा, अच्छाई, बुरा, बुराई, खट्टा, खटास, आवश्यक, आवश्यकता। क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाना। क्रिया भाववाचक संज्ञा। अस्त, अस्तित्व, चिल्लाना, चिल्लाहट, बुलाना, बुलावा, मिलना, मिलावट, खोदना, खुदाई, खींचना, खिंचाव, भिड़ना, भिड़ंत, थकना, थकान, डरना, डर, छपना, छपाई, उड़ना, उड़ान, लिखना, लिखाई, छोड़ना, छूट, भूलना, भूल, रोकना, रुकावट, दौड़ना, दौड़, खेलना, खेल, देना, दान, जीतना, जीत, उलझना, उलझन, हारना, हार, बहना, बहाव, बिकना, बिक्री, कहना, कहावत, सींचना, सिंचाई, कमाना, कमाई, बनाना, बनावट। अव्यय से भाववाचक संज्ञा बनाना। अव्यय भाववाचक संज्ञा। सदृश, सादृश्य, वाह, वाहवाही, तेज, तेजी, समीप, समीपता, धिक, धिक्कार, निकट, निकटता, शीघ्र, शीघ्रता, दूर, दूरी, ऊपर, ऊपरी। भाववाचक संज्ञा शब्दों की सूची। शब्द भाववाचक संज्ञा। बंधु, बंधुत्व, मानव, मानवता, चोर, चोरी, मलिन, मलिनता, भक्त, भक्ति, हिंसक, हिंसा, जटिल, जटिलता, मुखर, मुखरता, जातीय, जातीयता, कुलीन, कुलीनता, कायर, कायरता, सरल, सरलता, लंबा, लंबाई, युवा, युवक, यौवन, मित्र, मित्रता, मैत्री, हरा, हरियाली, दीन, दीनता, लाल, लाली, कठोर, कठोरता, ईमानदार, ईमानदारी, शूर, शूरता, गहरा, गहराई, कुशल, कुशलता, बेईमान, बेईमानी, नम्र, नम्रता, अराजक, अराजकता, गंवार, गंवारपन, अमर, अमरता, जिज्ञासु, जिज्ञासा, चालाक, चालाकी, विद्वान, विद्वता, अतिथि, आतिथ्य, स्पष्ट, स्पष्टता, स्वाधीन, स्वाधीनता, सुंदर, सुंदरता, नीचा, नीचाई, बहुत, बहुतायत, लुटेरा, लूट, मनुज, मनुजता, धीर, धीरता, भाई, भाईचारा, शिष्य, शिष्यता। ध्यान देने योग्य बातें। जातिवाचक संज्ञा कभी-कभी व्यक्तिवाचक संज्ञा की भांति प्रयुक्त होती, जैसे शास्त्री जी हमारे प्रधानमंत्री थे। इस उदाहरण में शास्त्री जी शब्द एक जातिवाचक शब्द है, परंतु यहाँ इसका प्रयोग एक व्यक्ति विशेष लाल बहादुर शास्त्री जी के लिए है। कभी-कभी व्यक्तिवाचक संज्ञा का प्रयोग जातिवाचक संज्ञा के लिए होता है, जैसे भारत में प्रत्येक घर में सीता सावित्री हैं। इस उदाहरण में सीता सावित्री व्यक्तिवाचक संज्ञा है, परंतु यहाँ गुण का वर्णन करने के लिए जातिवाचक के रूप में हुआ है। देश में विराट कोहलियों की कमी नहीं है।
हमने सीखा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव का बोध कराने वाले शब्द संज्ञा कहलाते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा के दो भेद माने जाते हैं, द्रव्यवाचक तथा समूहवाचक। भाववाचक संज्ञा शब्द जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया तथा अव्यय से बनाए।